साथियों, मैं डिफेंस सेक्टर में आ रहे प्राइवेट सेक्टर की एक चिंता भी समझता हूँ अर्थ व्यवस्ता के अन्य सेक्टर के मुकाबले डिफेंस सेक्टर में सरकार का दखल कई गुना ज़्यादा है सरकार ही एक मात्र बायर है, सरकार स्वयम मैनुफेक्टरर भी है और सरकार की अनुमती के बिना एक्षपर्ट करना भी मुश्किल है और यह स्वाभाविक भी है क्योंकि यह सेक्टर नेशनल सेक्टर से जुड़ा हुआ है लेकिन साथ ही प्रायवेट सेक्टर के साज़ेदारी के बिना 21 सदी का डिफेंस मैनुफेक्टरिन एको सिस्टीम खड़ा नहीं हो सकता यह भी मैं तो भली भाते समझता हूँ और अब सरकार के सभी अंग भी समझ रहे हैं और इसलिए आपने देखा होगा कि 2014 से ही हमारा प्रयास रहा है कि transparency, predictability और ease of doing business के साथ हम इस सेक्टर में लगातार एक के बाद एक कदम उठाते हुए आगे बढ़ रहे हैं डी-licensing, deregulation, export promotion, foreign investment liberalization ऐसे अनेक उपायों के साथ हमने इस सेक्टर में एक के बाद एक मजबुत कदम उठाये हैं और मैं ये भी कहूँगा कि मुझे इन सारे प्रयासों के लिए सबसे ज़्यादा सहयो, सबसे ज़्यादा मदद uniform forces की leadership से मिली है वे भी एक प्रकार से इस बात को बल दे रहे हैं, इस बात को आगे बढ़ा रहे हैं साथियों, जब defense force का uniform पहना हुआ अव्यक्ति, वो जब इस बात को कहता है ने, तब उसकी ताकत बहुत बढ़ जाती है क्योंकि जो uniform पहन करके खड़ा है, उसके लिए तो जीवन और मृत्यु का जंग होता है वो अपना जीवन संकट में डाल कर देश की रक्षा करता हो और वो जब आत्मिंदर पर भारत के लिए आगर आया हो, तो कितना सकारात्मक और उस्सां से भरा हुआ वातावन होगा, इसकी भली भाती कल्प ना कर सकते हैं